नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा dictation है Rajasthan patrika संपादकीय ब्रह्मपुत्र पर प्रोजेक्ट और चीन के इरादे, जयपुर, दिनांक 15 मार्च 2021, गति 90 शब्द प्रति मिनट। तो आइए स्टार्ट करते हैं dictation 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। भारत के खिलाफ चीन की खुराफात कम होती नहीं लगती विराम। पूर्वी लद्दाख में दोनों देशों की सीमा पर अभी हालात पूरी तरह सामान्य नहीं हुए थे कि चीन की संसद ने ब्रह्मपुत्र नदी पर विशाल बांध बनाने की परियोजना को मंजूरी देकर भारत की चिंता बढ़ा दी है विराम। अरुणाचल प्रदेश से सटे तिब्बत के इलाके में चीन ब्रह्मपुत्र नदी पर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की तैयारियों में जुटा है। इससे दोनों देशों के बीच तनाव की नई दीवार खड़ी हो सकती है विराम। ब्रह्मपुत्र नदी वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी के करीब तिब्बत के इलाकों में बहती है। चीन में इसे यारलंग सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है। अरुणाचल प्रदेश पहुंचकर इसका नाम सियांग और असम में ब्रह्मपुत्र हो जाता है। असम से यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है। जाहिर है, चीन की प्रस्तावित परियोजना से भारत ही नहीं बांग्लादेश के हित भी प्रभावित होंगे। चीन का यह कदम भारत और बांग्लादेश में बाढ़ या पानी की किल्लत का सबब बन सकता है। पैरा। चीन की चालाकियों को समझना आसान नहीं है विराम। वह पहले तो कहता रहा कि प्रस्तावित परियोजना को आकार देते समय भारत और बांग्लादेश के हितों का ध्यान रखा जाएगा। दोनों पड़ोसी देशों को भरोसे के लिए बगैर परियोजना को चीनी संसद की मंजूरी ने उसकी कथनी और करनी में फ़र्क को फिर जाहिर कर दिया है विराम।
बेशक हर देश को अपने क्षेत्र में कोई भी परियोजना खड़ी करने का अधिकार है, लेकिन ऐसा करते समय पड़ोसी देश के नफ़े नुकसान को नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। ऊंचाई वाले इलाके में विशाल बांध बनाने से निचले इलाकों में खतरा बढ़ेगा, यह चीन बखूबी जानता है। विराम यह निचले इलाके में भारत में है। विराम आशंका उठना स्वाभाविक है कि चीन बांध के बहाने भारत के खिलाफ वाटर बम बनाने की फिराक में तो नहीं है। रक्षा विशेषज्ञ चिंता जताते रहे हैं कि ब्रह्मपुत्र पर बने बांधों को अगर चीन वाटर बम के तौर पर इस्तेमाल करता है तो भारत के कई सीमावर्ती इलाकों के लिए गंभीर खतरा खड़ा हो सकता है। विराम चीन ने परियोजना को मंजूरी की चाल क्वाड देशों के प्रमुख की शिखर पर बैठक से ठीक पहले चली। विराम दरअसल चार बड़े देशों भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान का यह संगठन चीन की आंखों की किरकिरी बना हुआ है। विराम क्वाड हिंद प्रशांत क्षेत्र में शांति, सुरक्षा और स्थिरता का हिमायती है। चीन को लगता है कि यह संगठन उसकी घेराबंदी के लिए बना है। उसके भ्रम का इलाज किसी के पास नहीं है। भारत को ब्रह्मपुत्र के पानी को बांधने की उसकी तैयारियों के खिलाफ तत्काल कदम उठाना चाहिए। विराम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बांग्लादेश के दौरे पर जाने वाले हैं। विराम इस मुद्दे पर बांग्लादेश को भरोसे में लेकर चीन पर त्रिपक्षीय बातचीत का दबाव डाला जा सकता है। फिर भी चीन जल संधियों का सम्मान नहीं करता तो संयुक्त राष्ट्र की मदद लेने में नहीं हिचकिचाना चाहिए। विराम। आशा करते हैं आप सभी को dictation पसंद आई होगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और आज से आप सभी की यूट्यूब पर लाइव डिक्टेशंस की क्लासेस फिर से स्टार्ट हो रही हैं। अभी बीच में दो चार दिन का गैप लग गया था, तो आज से वापस से स्टार्ट हो रही हैं आपकी लाइव क्लासेस यूट्यूब पर, तो लाइव डिक्टेशंस भी लें Rajasthan High Court के लिए।
और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।